कि यह जो शायरी में वा होती है यह जो शायरी में वा होती है यह शायर की दिल की आ होती है यह जो शायरी में वा होती है यह शायर के दिल की आ होती है और जहां न होती है मंजिल और नहीं घर वापसी जहां न होती है मंजिल और नहीं घर वापसी यह महबत एक ऐसी रहा होती है और इसी का अगरी शेर है यहां हर कोई चाहता है महभूब के साथ उम्रे गुजारना किसको मर जाने की चाह होती है एक गजल लिगी थी कि हसी एक परेव है जो मैंने ओड़ रखा है दिल तोड़ने के खातिर ही तुम से जोड़ रखा है हसी एक परेव है जो मैंने ओड़ रखा है दिल तोड़ने के खातिर ही तुम से जोड़ रखा है और जहां तुमने उंगली से बनाया था दिल किताब का वो बनना आज भी मोड़ रखा है शुक्रिया शुक्रिया और मुझसे ना घबराना ना देना सफाई कोई तुधोखा जारी रख मैंने मुँ मोड़ रखा है और तेरा घर सज रहा ये बात सच है क्या मुझे ना मालूम मैंने तिरी गली में आना जो छोड रखा है और आखरी इसका तेर है क्या कहा मेरे दिल से खेलना है तुम्हें कि क्या कहा मेरे दिल से खेलना है तुम्हें ये खेलोना मैंने पहले ये दोड़ रखा है कि एक गजल और लिखी थी उसको पढ़ना चाहता हूं जैसे दो दोस्तम जो सात हमेंसा रहे हों और किसी ने डूसे दूस्तमे डूस्तम का दिल टूटते हुए देखा है तो उसको सम्झा था किस प्रकार है कि ऐसे occur Part 2 कि इस जो यह वहं तुमने पाल रखे हैं रिम्हें अब तक उनके ख्याल रखे हैं कि जो अपत का भरम न तूटे बस इस जड़ते दबा के अपने वाजिब सवाल रखें अब पुराने दिन को याद दिलाता है दोज कहता है कि तू तो कैसा संबला संबला सथा तू तो कैसा संबला संबला सथा पिर आसपास ये कैसे बवाल रखें और उसने तिरे दिये खत जला दिये कपके तूने अब भी उसके दिये वह रूमाल रखे हैं और इश्क में कुछ पर्ज उल्पत तो उनका भी था क्या तूने ही सारे मसले जमाल रखे हैं जब कोई जाने लगे तो एक शायर अपनी माशुगा से क्या कहता है क्या कहके इलविजा करता है मेरे बाद भी एहमियत तुझे अच्छी खासी मिलेगी इश्क की रोटी जो मिली तो बाती मिलेगा धन्यवाद